बिहार सरकार के भवन निर्मान मंत्री जयांत राजे ने बिहार के चार सीटों पर हुए उपचुनावा ज़ारकन बिधान सवा चुनाओं को लेकर बराबायान दिया है इसके साथ ही उन्होंने मुख मंत्री निर्मान मंत्री जयांत राज आईए सुनाते हैं महराष्ट की बात करें दोनों राज में एंडिये की जीत होगी और अच्छे मारजित से एंडिये आने लोगों की जिम्यदारी वहाँ पे मिली भी थी आने लोग वहाँ पे कए हैं कई एक मंत्री को वहाँ पे लगाया गया था और अन्य लोगों को लगाया गया था शुकि मानिय मुख मंत्री जी का सिडूल बहुत टाइट रहता है काफी देखते ही हैं कि बिहार में हर दिन यहां पर भी चुनाव चल रहा था चार इसमें और हर दिन कहीं ना कहीं किसी न सिलन्यास में जाना पड़ता है मुख मंत्री जी को तो इस कारण से मुख मंत्री जी नहीं गया है लेकिन कहीं कोई दिक्कत वाली बात में दोनों सिर्फिर हम लोग चुनाव जी तो वहां के लोग ज्यादा बहतर बता सकाए कि यह बिहार से चुड़ा हुआ कि निकलेंगे महिलाओं से संबाद करेंगे क्यों आँ सकता आन पुड़ी वार्व क्या इसकी अहनीफ है कि समय समय पे बिहार में विकास की यूजनाओं को देखने के लिए मुक्वंत्री मान मुक्वंत्री बराबर निकलते रहे हैं आप देखे होगे कि हर जिगा जीवी क लोग से संबाद किया जाता है यह संबाद के तरीका है कि हमने जो काम किया है अभी चार साल हमलों के सरकार का हो गया है हमने जो काम किया है उससे क्या फिडवेक है क्या नहीं है क्या उसमें और आव सकता है हर रोज तो मुकवंत्री जी काम पर ही लगे रहाता है तो इस पे 20 की परिस्तिती अलग थी 20 में जो परिस्तिती हुआ लेकिन कोई भी परिस्तिती रहा उस परिस्तिती 20 का चुनाओ के बाद 24 का भी चुनाओ हुआ है 24 की परिस्तिती को आपने देखा है कि महिला पूस दोनों भुट्रों ने NDA को बहुत मजबुती से बत दिया और दो हजर पचीस पे आप जान लिजी हम लोग का 200 सीट का लक्ष है 220 सीट का लक्ष है और हम लोग 220 सीट लाई जैंतराज ने कहा है कि बिहार के सभी 4 सीटों पर NDA की जीत तो तैहे ही इसके साथ ही जिस तरह से जारखन में जेडियू 2 सीटों पर चुनावलरी है वो 2 सीट भी निशित रूप से जीतेगी इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि मुखमंत्री लगातार कारे योजना पर कारे करत हैं और वो काफी कारे के परती शनवेतंसील रहते हैं इसके तहथ ही वो लगातार विभीन संगत्नों के साथ जान सनवात करने की बात कही है और कहा है लोगों की समश्या सुनकर उनका निदान करेंगे दरसनी उच के लिए ग्यानिंद्र की रिपोर्ट